हेलो कैसे आप लोग मैं अक्षय आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के फिर से नय सेस्ट में कल जो है मैंने आपको वी पू सिक का प्रीवीर्ट सिर्का सेलूसन तुरूसन मैंने कर आप सभी लोग को काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला था विडियो प्रफिर से एक नया सेशन करने वाले हैं जिसमें आपको दिख रहा होगा क्या आपका यूनिट डिजित कैसे निकालते हैं आज अब लोग इसको देखने वाले काफी अच्छे से अब लोग पहले कंसेप्ट को देखेंगे इसके बाद हम लोग प्रॉशन को भी लगाएंगे और एक क्यूशन जो आपको लाश्ट में मिलेगा जिसका आपको होमबर्ग के रूप में आपको एंसर देना है सो आज का सेसन अब लोग सुरुवात करते हैं पहला स्लाइड से देखिए सबसे पहले आपका इकाई अंक जो होता क्या है या फिर आपका यूनिट डिजिट क्या होता है उसको समझ लेते हैं जैसे मालीजे आपका दिया हुआ है दो तीन चार पांच छे तो राइट सबसे पहला जो आपका डिजिट होता है या अंक होता है क्या होता है या फिर आपका यूनिट डिजिट होता है इसका पहले कंसेप्ट में क्या होता है देखिए सबसे पहले जो है बोला आपका जब संख्या पावर के रूप में हो तो देखिएगा एक जो है आपका बेस हो एक पावर उता है। दो टाइप होता है। आपको बेस होता है। पहले warto प्याप होता है। पहले हैं अद्धितियों को पता होगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं आपका पावर बोलते हैं तो इसका कंसेप्ट हम लोग समझते हैं क्या है जब बेस का इकाई अंग ध्यान रखना है आपको इकाई अंग जब क्या हो चार जो नंबर आपको दिख रहा है आपका 0156 जब बेस का इकाई अंग क्या हो आपका 0156 तो क्या होने वाला आपका हमेशा जो है unit digit क्या होने वाला है वो सेम जो है आपका संक्या होने वाला है प्रकृति घात के लिए परना इकाई आपका वही अंक्रहने वाला जैसे एक्जांपल की तोर पर बात करें कि बेस और पाउर तो को समझ में आ गया जैसे मान लिजे कि आपको जो है एक है एक के पाउर मान लिजे आपको दे देगा क्या 110 दे दिया तो इसका unit digit हमेशा जो है आपका एक ही होने वाला क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा अब जो तो आपका कुछ भी पाउर होगा जब कभी भी संख्या जो है आपका अंक जो है लास्ट में 0 156 हो तो unit digit आपका 5 ही होने वाला है ठीक है तो यह चीज़ समझ में आ गया होगा आपको इसी तरीके से मान लिजे आपका unit digit के है 2 है 3 है 6 है इसके पाउर मान लिजे कुछ भी है 2, 3, 4 हो तो इसमें भी आपका unit digit क्या होने वाला आपका 6 हो क्यों हो रहा है आपका क्योंकि आपको यह rules को ध्यान रखना है कि आपका 0 है 1 है 5 है 6 है अगर लास्ट में आपका unit digit रहे पाउर में आपका कुछ भी रहे घात जिसको बूलते है कुछ भी रहे आपका unit digit हमेशा क इसको आप लोग ध्यान रखेंगे highlight किया हुआ है 0 1 और जो है 56 अब चलते हैं कि इसके आलावा कोई अंक आ जाएगा या फिर कोई यूनिट आ जाएगा तो उसको लोग कैसे करेंगे तो उसको देखते हैं यह रूल आपको समझ में आ गया होगा दिक्कत होगा ता आप comment करके पूछ लेंगे बाद में ठीक है जब वीडियो देखेंगे क्योंकि यह वीडियो जो है आपका recording mode में है अब जो है संख्या आपका बच गया अंक क्या दो हो गया तीन हो गया चार हो गया साथ हो गया आठ ह समझ जाएगा तो आपका कोई भी एक्जाम का जो है आपका इनीचे वाला हो गया यह पावर हो गया जैसे आपको बताएं दो के पावर साथ है तो दो क्या आपका बेस है और यह पावर या फिर घात तो जब बेस का इकाई अंक जो है इसके अलावा कुछ भी रहे 0156 ध्यान में रख लिजेगा मतलों कुछ भी रहेगा तो वही अंक होने वाला है अब जो है इकाई अंक 2, 3, 4, 7, 8 या 9 हो तो पावर में जो है आपको बोलना है कि 4 से भाग देना है ध्यान अकना किस से साग देजए किसी चीज में तो दोनों केस हैं आपका जब पूरा कट जाएगा तो एकाई अंक पर आपका वही पावर जो है चार को रख देना है यही बोला है रूस जो परनाम आएगा उसका या क्या होगा तो अब लोग इसको explain करते हैं इसमजते हैं इंगलिस बी सेम ची 156 तो आप क्या करेंगे यूनिट डिजिट वही रने वाला चाहिए पावर कुछ भी हो एक लाख पावर हो दो हो तीन हो चार हो ठीक है अब जो है आपका दो तीन चार साथ आठना हो इसको हम लोग समझते हैं ठीक है समझेगा यह क्या था पहले आपने सिखा है 01 56 रहेगा तो आपका यूनिट डिजिट वही रने वाला है से आपका सेम रहेगा ठीक है यह लोग देख लिए हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा अब आपका संक्या क्या क्या बच गया आपका अंक तू बच गया है थिरी बच बच गया है सब के लिए जो इसको समझते हैं पावर कुछ भी वजह से मान लिजी कि यहां पर आपको 16 दे दिया है तो आपका काम क्या है सबसे पहले जा रूब को नहीं करना है तो इसको अपने से क्या निखेंगे दो के पावर होता है थिक है तो इस तरीके से स्वाल बनेगा एक सब्सक्राइब दूसरा केस बोला है कि माल लीजिए तीन सव ब्यालीसी रहता लेकिन अब जो है पावर क्या है अपका शोल्ण है अब इस केस में क्या हो है कि आप 16 को जब भाग देंगे 4 से 4 से ही भाग देना हमेंसा आपको 4 से भाग देना ध्यान रखना है चार से आपको भाग देंगे तो 16 बार में कटेगा अब जो है इस तरीके से आपको समझ में आना चाहिए अब जैसे एक एक जाम बॉल और ले लेते हैं मालीजे साथ है ठीक है साथ है दूसरा केस ले ले लेते हैं मालीजे की लाश्ट में आपका 3 है चार है पाँच है छे है साथ ठीक है इसके पावर मालीजे आपका दिया हुआ है तीन चोव साथ और मालीजे आपका तीन और दो दिया हुआ है ठीक है या फिर आपका चार दिया हुआ ठीक है इस केस में भी आपको क्या करना है इस पीछे से आपको कोई मतलब नहीं है ठीक बट एक चीज़ और भी ध्यान आपको होगा पहले से पता होगा कि जब कभी हमको चार से डिवाइड करना होता है ना तो इसके पीछे से मतलब नहीं होता है लिख लीजेगा यह पता होगा डिविलिटी रूल में आप लोग बेसिक मैं तो पड़े होंगे सीटेट में कि चार से आपको क्या करना है जब चार से आपको डिविलिटी रूल करना है तो आपको चेक करना है wanna तो फिर से होग क्या सुधार कर सकते है है साथ के पावर इतना को बूल जाएगं झथीक है लिए से डिटी रूल चेक करना है तो लास्ट का पावर सिर्फ 34 को उठाएंगे ठीक है अब आपका काम असान हो गया अब 34 में जो है आप किस चीज से भाग देंगे चार से 4 अठे 32 से कितना आगया आपका 2 आगया अब जो सिस आया उसी साथ के पावर का आपको रख देना है तो अब आपको पता चल गया कि उनिडिजिट क्या होने वाला इसका एंसर आपका 9 हो जाएक ठीक है एक हम यह लोग फिर से आपका पावर जो है आपका तीन चार चलिए इसको जो हम लोग अभी डाइक टेक कर लेते हैं जैसे माली जो 32 पावर देदी आपको इसमें वोल आपको यूनी डिजित निकालना है तो क्या करेंगे फिर से इसको जो है भूल जाएंगे आप 8 के पावर क्या लिखेंगे 32 अब पावर चार को सॉल्व करना असान है क्या लिख सकते हैं इसको आठ गूने आठ गूने आठ गूने आठ चार बार लिखेंगे तो आठीटी 64 फिर से आपका गूने आठ केतना होता है तो इस तरीके से हम लोग जो है जीरो से लेके नौ तक देखा क्या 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 हम लोग ने सीखा कि जीरो से लेके आपका जीरो रहे जीरो से लेके इसके अलावा अपकर बच गया जैनी अगर पूरा कर जाता है तो आपको चार को ही आपको रख देना है ठीक है सो इस तरीके से जो है आपका यह rules को अब जो है इस rules को आपको ध्यान रखना है practice कर लेंगे जितना question करार उसको कीजिए और इसके बाद आम लोग जो है एक question आपको homework भी देने वाले है जैसे unit digits से मतलब है आपको गुरन उखर बोला है कि यह जो भी संख्या है उसका इक इंक बताई हमेशे आपको इंकालने के लिए रूस को फॉलोग करना है तो अब जो है आपको 1 से मतलब है डिया क्या कै आप engineer आपका पांच सो अरतिसी सी क्शे से मतलब है जो ग्रीन कलडस से से मतलब है तो चार गुन्ना आठ गुन्ना साथ गुन्ना तीन अब इसको सॉल्फ कीजिए तो आठ गुन्ने चार कितना होता है बद तीस साथ गुन्ने तीन कितना होता है फिर से आपको मतलब है तो दो गुन्ने एक कितना होता है आपका दो होता है तो इसका एंसर क्या हो ज पिछलेंगे पिछला जो वीडियो था उसमें जो है आप सभी लोग का काफी अच्छा सपोर्ट मिला रिस्पॉंस मिला प्यार मिला उसके लिए धन्यवाद थैंक्यो इसको भी उसी तरीके से देखिएगा सेर करते रहेगा अब जो है इस केस में देखते हैं साथ के पावर क् इसका एंसर हो जाएगा बी जो है स्काराइट एंसर हो जाएगा सिंपल से सवाल था जब हैंगे तो विदावट पैन भी सवाल को बना सकते हैं तो इस तरीके से बनाएंगे नेक्स्ट सवाल हम लोग चलते हैं फिर से आपका सवाल जो देखने में आप त्वासा बड़ा लग रहा है बहुत ही असान इसका एंसर होना जो समझ जाएंगे तो आप इदावर बनाएंगे जैसे और सbersव करें सैंसर होजाता तो यहां पर साथ हैा आपका पावर क्या है आपका साथ के पावर काई लिखLYना है आपका चोंकि मैंने बताया है कि securely amino से मतलब है पूरे में भाग आप दे सकते हैं तो क्या लिख सकते हैं इसको और असन वाने के लिए साथ के पावर साथ के पावर दो साथ कितना होता है या साथ के स्कार उन चास तो यूनि डिजिट क्या आगया आपका नो तो देख रहे हैं कि अब तक मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा चीजे कैसे काम कर रही आप लोग को फिर हम लोग चलते हैं नेक्स्ट कुश्चन करते हैं कुश्चन नंबर 4 अब जो इस तरीके से पुछेगा 3 के पावर क्या आपका 65 गुन्य 6 के पावर जो आपका 59 है गुन्य 7 के पावर कितना एक 70 है तो आपका सिंपलता है आपका अब क्या करना है पहले इसको फिर इसको फिर इसको तो 65 है तो पैसक में आप 4 से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा आपका 4 एकाई 4 चार चार चाक 24 तो रिमेंडर कितना आ गया वान आ गया तो इसको क्या लिख देंगे आप 3 के पावर वन इसका काम हो गया अब जो है 69 है 69 को भी आप 4 से क्या करेंगे डिवाइड 4 एक आई 4 पाच में से चार गया एक 9 चार चुछ का सुल्ला अब जो है तीन से आ गया तो जो है 6 के पावर 3 हो जाएगा अबुक घटर है तो एक 60 में क्या करेंगे चार से भाग देंगे तो चार गया चार गया तो साथ ते जब से चार आथे लिख लिखेंगे अब आपका तीन हो गया तीन के पावर एक 3 होने वाला है 6 का Q कितना होता है 216 तो 216 लिख लिख लिजे और 7 का Q कितना होता है 343 Q जो है आपको 1 से लेकर 11 तक आपको Q याद रखेगा important है तो क्या इसका unit digit 3 है 3 है इसका unit digit कितना है 6 है छो 6 लिख दिए इसका unit digit कितना है 3 है अब सब को गुना किजिए इसको प्रैक्टिस कर लेंगे तो यह चीज को जो है आप और अली जो है सौल्व करेंगे भाग देंगे तो चार एक आई चार दो से सब्सक्राइब हमेशा आपको एक आने वाला है इसका सीमिंटर तो इस तरीके से आपको बनाना है ठीक है तो यह था आपका प्रोसेस चार कुश्चन हम लोग ने लगा लिए विल्कुल चुटकी में इतना तक मुझे लगता है आपको तो सब्सक्राइब जब देखेंगे वीडियो में तो आ जाएगा अब इस सवाल को आपको फिर बनाना होगा तो यह मुझे लगता है कि जब आप लोग देखेंगे वीडि पंचानमे इसी को सॉल्ब करना है तो इसको सिंपल फॉर्म में क्या कि जेगा सबसे पहले लिखेंगे पलस स्कृदकी लिखेंगे फिर से मतलब तो चार के पाउज行了 95 जो अब 74 में वहां कर दिभाग देना है फिर जो है बीच में पलस हो गया अब 95 में भाग दीजेगा तो 3 आएगा पता आपको कैसे 4 गुना 8 एक 15 चार्थी 12 तो क्या आगया इसका 3 आगया नहीं तो अब जो है 4 के पाउर को 3 को आपको रख देना है 4 के स्कुर कितना होता है तो 16 हो गया चार का क्यों मच 45 चार सब्सक्राइब q कितना एक चार को और अब कर आप 0 तुक्तिक लगाएंगी और बोलेंगे अब हो गया बस ये कददवर ये č et तो इस प्रश्न को जो है आप लोग जब बनाएंगे तो आपका जीरो आएगा चार कुश्चन मुझे लगता है कि आप लोगा डाउट के सारा किलियर हो गया हो गया होगा पाच्वा कुश्चन आप खुछ से बना लेंगे मुझे ऐसा लगता है अब जैसे मालनी जी एक है चार है साथ है तो जैसे इसको आप देखेंगे स्माइल करेंगे बोलेंगे इतना बड़ा है लेकिन इसका यूनिट डिजिट अगर पुछेगा तो आप जो है क्या बोलेंगे विदाउट पेंट क्या होगा इसका फाइव हो जाएगा नहीं क्योंकि मैंने आपको बताया और इसके पावर कुछ भी देदे तीन देदे दो देदे एक देदे तो आपको पता है यूनिट डिजिट क्या आपका छे है रूल्स आपका क्या है 0156 जब आपका बेस का यूनिट डिजिट रहा है तो डाइरेक्ट आपका एंसर 6 हो जाएगा ठीक है तो आई होप मैंने आपको explain करने का कोशिस किया है सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा ठीक है तो आप वीडियो देखेंगे तो बताएंगे भी कैसा लगा सेशन और सेर भी आप लोग किजिएगा और आपके सामने प्रस्तूत है एक कुश्चन जो की होंबर्क है आप लोग इसका एंसर मु करके बढ़ आना है और इसी के साथ यहीं तक इसी तरीके से आपका जो में फिलाल वीडियो जो है को लाइफ क्लासिबंगे बट वीडियो भी अप्लोडी होगा सुआ होप यह वीडियो जो है आपका आपके लिए हेलिफूल हो चाया बीपी एक पर दे रहों या फिर कोई सब्सक्राइब करने के लिए और कमेंट करने के लिए जो लोग भी नए होंगे सेशन को बताएंगे कैसा लगा है और लाइक किजिएगा सब्सक्राइब किजिएगा और अब को अच्छा लगा है तो और जो भी पॉइंट आपको करार है जो भी टोपिक वाइज करार है उसका आप लोग नोट भी बनाईएगा ठीक है इसी के साथ आज का सेशन यही तक मिलते हैं हम लोग नेक्स सेशन में तब के लिए बाय टाटा टेक केर